नमस्कार दोस्तों, किसान CIRCLE में आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे गेहूं में पहला पानी कब देना चाहिए और पहले पानी पर कौन-कौन सी खाद देना चाहिए जिससे हमारी टिलरिंग बहुत तेज़ी से हो और पौधा मजबूती के साथ आगे बढ़े। तो आइए जानते हैं पहला पानी कब देना चाहिए। पहला पानी हमेशा सी आर आई stage पर ही दे, देना चाहिए। सी आर आई मतलब क्राउन रूट इनिशिएशन। आइए पहले जान लेते हैं सी आर आई stage क्या है। जब हम खेत में बीज डालते हैं तो गेहूं के बीज में जड़ें बनती हैं और एक सूट निकलता है ऊपर, जो पौधा बनता जाके। लगभग 20 से 21 दिन पर एक मूल जड़ से थोड़ी दूरी पर, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, थोड़ी दूरी पर एक दूसरे दूसरे जड़ का निर्माण होता है, जो क्राउन नुमा आकृति लिए रहती है, यानी कि चारों तरफ एक जड़ों का जाल टाइप में बन जाता है मूल जड़ से थोड़ी दूर ऊपर। इसे कहते हैं क्राउन रूट इनिशिएशन, यानी कि पौधा अब मूल जड़ मूल जड़ से पोषण ना लेकर इन जड़ों से पोषण लेता है मेनली, और यहीं से टिलरिंग की शुरुआत होती है। यानी कि पौधे को इस समय पानी और खाद की सबसे ज़्यादा आवश्यकता होती है, क्योंकि यहीं पर उसको मेन पोषण की आवश्यकता होती है और जो है यहीं से उसका टिलरिंग मेनली स्टार्ट होता है। यानी पौधे का ग्रोथ इसी stage इस, इसी stage से स्टार्ट होता है, यानी कि ये stage बहुत महत्वपूर्ण है गेहूं के पौधे के लिए। तो यह है क्राउन रूट इनिशिएशन stage यानी सी आर आई stage. इसलिए पानी की डिमांड पौधे को सबसे ज़्यादा इसी समय पे रहती है, तो पानी, पहला पानी जो है सी आर आई stage पर ही देना चाहिए। यानी कि अगर नमी अच्छी है आपके खेत में तो बीस इक्कीस दिन पे ना देकर पच्चीस छब्बीस दिन भी कर सकते हैं, पच्चीस छब्बीस दिन पर भी दे सकते हैं। अब बात करें पहले पानी पे कौन-कौन सी खाद देना चाहिए। अगर आपने बुआई के टाइम में dap या एनपीके का इस्तेमाल किया है तो dap रहने दें इस टाइम में पहले पानी पे। पहले पानी पे आप 50 किलो यूरिया और उसके साथ मिक्स कर दें एक कट, एक झोला सागरिका का। सागरिका एक सीवीड उत्पाद है जो कि ग्रोथ प्रमोटर का काम करता है। इस मिक्सचर को मिला के अच्छी तरीके से पानी देने से पहले खेत में बिखेर दें और फिर पानी दे दें। आप देखेंगे इसका बहुत शानदार रिजल्ट रहेगा।
और फिर जब आठ दस दिन बाद पैर सहने वाली ज़मीन हो जाए, तब एक स्प्रे लगा दें। स्प्रे में क्या क्या चीज़ डालना है वो मैं आपको बता रहा हूँ। स्प्रे में जिंक सल्फेट 700 ग्राम, मैग्नीशियम सल्फेट वन के जी और ferous सल्फेट 500 ग्राम और साथ में वन के जी यूरिया मिक्स कर लीजिए। इतने मिक्सचर को एक एकड़ में स्प्रे करना है। लेकिन ये ध्यान रहे, जिंक सल्फेट ये सल्फेटों का मिक्सचर अलग अलग सबका बनाना है और फिर टंकी भर भरते समय एक मात्रा के हिसाब से डाल दें। यह स्प्रे करते ही आप देखेंगे एक बहुत शानदार तरीके से फसल चल पड़ेगी, बहुत ही लाजवाब रिजल्ट देखने को मिलेंगे। और यह स्प्रे आपका जैसे ज़्यादा पानी हो जाता है तो पीलापन आ जाता है, या आपका हर्बिसाइड प्रयोग करने से पीलापन आ जाता है, उसको भी दूर करेगा। किसान CIRCLE से जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। और अब अगर आपको जानकारी लाभदायक लगी हो तो आप वीडियो को लाइक करें और शेयर करें।